सहजन या Moringa दुनिया का एक स्वादिष्ट और पौष्टिक सुपरफूड है। सहजन की खेती किसानों के लिए सबसे अच्छा व्यवसाय है, क्योंकि यह कम श्रम और लागत वाला एक आसान और अधिक लाभदायक व्यवसाय है। सहजन की खेती लंबे समय से आर्थिक रूप से अधिक लाभदायक रही है, क्योंकि एक बार जब आप इसकी खेती करना शुरू कर देते हैं तो आपको कई वर्षों तक सहजन की खेती होती रहेगी। आज इस वीडियो में हम ODC तीन किस्मों सहजन की खेती की विधि और इसके फायदे और नुकसान को समझाने की कोशिश करेंगे। ODC तीन Drumstick भारतीय तमिलनाडु स्थानीय किस्म के साथ छह पीढ़ियों तक लगातार बेचकर विकसित एक शुद्ध लाइन चयन है। ODC तीन प्रकार के सहजन के फूल और फल साल भर उपलब्ध रहते हैं। ODC तीन बुवाई के तीन से चार महीने के भीतर फूल आना शुरू हो जाता है और छह महीने में कटाई के लिए आता है। इसके अलावा कम पानी और उर्वरक की आवश्यकता होती है। ODC तीन सहजन के फल मांसल और स्वादिष्ट होते हैं। ODC तीन सहजन के फूल 50 से 200 गुच्छों के गुच्छों में होते हैं। आमतौर पर केवल एक फली विकसित होती है और शायद ही कभी प्रति गुच्छे में तीन से पाँच विकसित होते हैं। फली दो फीट से 2.5 फीट लंबी 2.5 इंच की मोटाई के साथ और 80 प्रतिशत मांस के साथ 70 से 80 ग्राम वजन की होती है। किस्म की औसत उपज प्रति पेड़ 300 फल है। अनुमानित उपज लगभग 25 से 30 टन प्रति एकड़ प्रति वर्ष है। ODC तीन सहजन तेजी से बढ़ने वाला सूखा प्रतिरोधी पेड़ है। एक गर्म और आर्द्र जलवायु वृद्धि के लिए उपयुक्त है और एक शुष्क जलवायु फूलों के लिए है। सहजन में फूल आने के लिए 25 से 30 डिग्री सेल्सियस तापमान उपयुक्त होता है। ये लंबे समय तक जलभराव को सहन नहीं कर सकता है। ODC तीन Drumstick को विभिन्न प्रकार की मिट्टी में उगाया जा सकता है, लेकिन दोमट, बलुई दोमट मिट्टी बेहतर होती है। सैदी मिट्टी और शुष्क स्थिति भी काफी ठीक है। मिट्टी का पीएच 6.2 से 7 होना चाहिए। ODC तीन सहजन वृक्षारोपण के लिए भूमि की तैयारी बुनियादी है। यदि आप सहजन की खेती कर रहे हैं तो उठी हुई क्यारियों या अत्यधिक उर्वरकों या खाद के उपयोग की कोई आवश्यकता नहीं है। पौधों की सीधी बुवाई या फिर से पौधे लगाने के लिए प्रति गड्ढे में एक हाथ भर गाय की खाद की आवश्यकता होती है, जब तक कि यह मिट्टी मिट्टी न हो जहां मिट्टी के साथ मिश्रित चार से पाँच किलो खाद पौधों की बेहतर वृद्धि के लिए मिट्टी की स्थिति में मदद करेगी। खेत समतल होना चाहिए और पानी का जमाव नहीं होना चाहिए। जल निकासी क्षेत्र प्रदान किया जाना चाहिए और यदि संभव हो तो नहरों को मानसून के दौरान बेहतर जल निकासी के लिए प्रदान किया जाना चाहिए। अंकुरण के एक महीने के बाद पौधों की रोपाई की जानी चाहिए। ODC तीन Drumstick के पौधों को एक महीने से अधिक समय तक गमलों या प्लास्टिक की थैलियों में नहीं रखना चाहिए क्योंकि जड़ें प्रतिबंधित होंगी और विकास प्रतिबंधित होगा। व्यावसायिक खेती में ODC तीन सहजन का प्रवर्धन बीजों के माध्यम से किया जाता है। सब्जियों के रूप में व्यावसायिक फसल के लिए ODC तीन Drumstick किस्मों की दूरी और पाँच एक्स सात फीट के वृक्षारोपण की घनत्व की सिफारिश की जाती है, जो बारहमासी हैं और 10 से 15 वर्षों तक चलती हैं।
प्रति एकड़ में लगभग 1200 पौधों को लगाया जा सकता है। फूल आने के बाद सिंचाई की सलाह दी जाती है, जब फल लगने की प्रक्रिया चल रही हो। ड्रिप पाइप की व्यवस्था की जाए। फलने के मौसम के अलावा सहजन की फसल के लिए सिंचाई की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं होती है। ODC 3 सहजन को बहुत अधिक उर्वरकों की आवश्यकता नहीं होती है। इसके जीवित रहने के लिए बुनियादी पोषक तत्व लगभग पर्याप्त हैं। जब आवश्यक हो तो फली या पत्ते का वजन बढ़ाने के लिए उर्वरकों का प्रयोग फायदेमंद हो सकता है। आमतौर पर सहजन के पौधों की अच्छी वृद्धि के लिए प्रति हेक्टेयर 50 किलोग्राम यूरिया, 50 किलोग्राम पोटाश और 50 किलोग्राम फास्फोरस की आवश्यकता होती है। सहजन के पेड़ों की छंटाई बेहद फायदेमंद पाई जाती है। छंटाई से तनों की संख्या बढ़ जाती है, पेड़ की समग्र ऊंचाई कम हो जाती है और एक अच्छा आकार भी बना रहता है। पहली छंटाई तब की जाती है जब पौधा लगभग तीन फीट का हो जाता है। तब से तनों की छंटाई हर तीन महीने में फूल आने तक की जानी चाहिए। एक बार फूल आने के बाद पौधे की छंटाई न करें। प्री मानसून कड़ी छंटाई होगी फायदेमंद। Drumstick पौधों में बालों वाले कैटरपिलर सबसे आम कीटों में से एक हैं। सही अनुपात में कार्बेरिल या फोस के प्रयोग से इन कीटों का नियंत्रण बना रहना चाहिए। इसके अलावा मानसून के ठीक बाद लाइट ट्रैप इन कीड़ों के संक्रमण को रोक सकता है। ODC 3 सहजन अधिकांश रोगों के लिए काफी प्रतिरक्षित पौधा है, लेकिन कई बार सहजन प्रभावित हो जाता है, विशेष रूप से मौसमी परिवर्तनों के कारण। Moringa में 12 उल्लेखनीय बीमारियां पाई जाती हैं, जिनमें कैंकर, रूट रोट और लीफ स्पॉट शामिल हैं। यदि यह सभी रोग होते हैं तो कृषि अधिकारी की सलाह से कार्रवाई की जानी चाहिए।